HELLO STUDENTS, तो 5.2 एक्सरसाइज से पहले एक एग्जांपल है वो हम डिस्कस करेंगे और इसका हमने बेसिक कंसेप्ट हमने आगे सीख लिया है कि किस तरीके से हमें डिफरेंशिएशन का यूज करते हुए यहाँ पे डेरिवेटिव्स निकालने हैं। देखो डेरिवेटिव निकालना तो एफ, एफ एक्स आपके सामने गिवन है, एफ एक्स आप इसको वाई मान सकते हो। हमने चेन रूल से करूंगा सारे क्वेश्चंस मोस्टली, ठीक है। चेन रूल सबसे ईजी है, आप चाहो तो लेट करके भी कर सकते हो, हो सकता है आपको स्कूल्स वगैरह में इन क्वेश्चंस को लेट करके बताएं, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप चेन रूल का यूज करो, उससे आपकी स्पीड भी बनेगी और जो लेंथी क्वेश्चन है उनमें काफी सारे स्टेप्स कम होकर सॉल्यूशन जल्दी निकलेंगे, ठीक है। देखो तो, जैसे ये एग्जाम्पल नंबर 21 आपके पास दे रखा है एफ एक्स, तो मैं मान लेता हूँ y इक्वल्स टू क्या दे रखा है मुझे, साइन एक्स स्क्वायर दे रखा है। Find the derivative of the function, ये फंक्शन है आपके पास, का डेरिवेटिव निकालना है। डेरिवेटिव क्या होता है आपके पास भाई, dy by D x करना है, जिसका वाई डैश भी लिख सकते हो। देखो हमने पढ़ा है साइन एक्स का, हमने क्या पढ़ा है सर, डेरिवेटिव जो साइन एक्स होता है ना डी एक्स के रेस्पेक्ट में, वो कितना होता है सर, कॉस एक्स होता है। तो साइन एक्स का क्या हो जाएगा सर, कॉस, और ये x square as it is रखना पड़ेगा, फंक्शन एज इट इज छोड़ते हैं। देखो मल्टीप्लाई लगाओ, अब ये जो अंदर फंक्शन दे रखा है ना, इस फंक्शन का भी करते हैं। अब जैसे ये फंक्शन है एक्स, इसका भी करा अपन ने, इस फंक्शन का एक्स किया तो अपन ने 1 आया क्योंकि डी एक्स के रेस्पेक्ट में, लेकिन अब यहाँ एक्स स्क्वायर का करेंगे तो कितना आएगा, टू एक्स आएगा। तो जो आपका dy upon D x है ना, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो एफ डैश एक्स, है ना। एक मिनट में साफ करके लिख देता हूँ इसको, ये देखो ये अपन ने क्या है, इसको y के इक्वल मान लिया, आप चाहो तो मत मानो, कोई इशू नहीं है, आप इसको एफ डैश एक्स करके भी लिख सकते हो, कोई इशू नहीं है। ये क्या हो गया, two x multiply cos x square, ये ऐसे हो गया सॉल्यूशन। आया समझ में? इसमें अपन ने क्या यूज किया है, चेन रूल का यूज किया है। मैं मोस्टली सवाल जो है ना वो चेन रूल से ही करूंगा, वो बहुत ही ईजी होते हैं, है ना, मुझे तो ईजी लगते हैं और आप लोगों को भी लगेंगे। आप कंटिन्यू एक बार line to line chain rule का यूज करते हुए चलना मेरे साथ हर क्वेश्चन में, एग्जाम्पल में, फिर आप देखना सॉल्यूशन कितने ईजी हो जाएंगे आपके लिए। क्लियर है यहाँ तक? तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर 21 कंप्लीटेड। ओके है यहाँ तक? ओके।